हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे Hindi English इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। पहला वीडियो है जिसमें हम बेसिक जो है मतलब Hindi स्वर, Hindi व्यंजन और Hindi वर्णमाला, और जिसे हम English में अल्फ़ाबेट्स कहेंगे या तो English में भी व्यंजन और स्वर रहते हैं जिसे वॉवेल्स और कंसोनेंट कहते हैं, तो हम वो भी जानेंगे। तो सबसे पहले अपने स्वर और व्यंजन के बारे में कहेंगे और उसका English में किस तरह से अल्फ़ाबेट्स तैयार होता है और तो क्या दिया जाता है यही हम जानेंगे। वोवेल्स और कंसोनेंट के बारे में हम आगे वाले वीडियो में देखेंगे। तो ये पहला वीडियो है, तो अभी इस वीडियो से हमें अपनी जर्नी स्टार्ट करनी है, अपना सफ़र स्टार्ट करना है। हमें आगे चल के बहुत सारे वोकेबुलरी, ग्रामर्स, हमें सब कुछ जान लेना है, ओके, जिससे कि आपको English में लिखना, बोलना और पढ़ना ये सभी चीज़ें अच्छी तरह से मालूमात होगी और आप उसमें अच्छे से एक्सपर्ट हो जाएंगे। सबसे पहले देखते हैं कि Hindi वर्णमाला और या तो English में अल्फ़ाबेट जो रहते हैं, तो Hindi में जो स्वर रहते हैं, English में हम जिसे वॉवेल्स कहते हैं, तो Hindi में कहते हैं अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ, अम, आहा। तो आप आगे, अब अगर, अगर आप यहाँ पे देखेंगे कि सारे के सारे ए, बाद में ई, आई, ओ, यू, यही पांच अल्फ़ाबेट्स English के लेके ही सब बने। तो इसका मतलब क्या है कि English में ए, ई, आई, ओ और यू ये पांच स्वर है जिसे वोवेल्स कहते हैं English में। हमारे Hindi में हम इसे क्या कहते हैं, स्वर, ओके, मगर स्वर में हमारे अ से लेके आहा तक है, ओके, तो ये बारह स्वर है। उसके बाद Hindi में अपने इसमें व्यंजन है, ओके, जैसे कि क, ख, ग, घ, च और यहाँ से लेके ज्ञ तक है। मगर ये व्यंजन बनाते वक्त हम क्या करते हैं कि कुछ English के जो स्पेलिंग्स है, ओके, और हम स्वर इसका इस्तेमाल करते हैं। और उसी तरह से हम अगर वर्णमाला देखेंगे तो वर्णमाला मतलब जो व्यंजन और अपने जो स्वर है इनका कुछ कॉम्बिनेशन है। जैसे कि आप क, का, की, की, कु, कु अब ते, कहाँ तक देखेंगे, ओके, तो आप अगर के के बाद के जो भी अल्फाबेट्स है, ओके, तो ये सारे के सारे अपने स्वर की तरह ही है। तो मतलब व्यंजन और स्वर ये मिलके अपने हो गए वर्णमाला, ओके। तो क से लेके ख, ग, घ, उसके बाद है ये। अब यहाँ पे वीडियो रोक के भी आप पढ़ सकते हैं या तो उसका स्पेलिंग्स आप देख सकते हैं। मैं सारे के सारे पढ़ने अगर जाऊँ तो वीडियो बहुत लेंदी हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि च, छ, ज, झ, बाद में ट, ठ, ड, ढ, उसके बाद है न, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, स, ह, क्ष, ज्ञ। तो ये सारे के सारे सबसे इंपॉर्टेंट है क्ष और ज्ञ। आप इनके स्पेलिंग्स एक बार देख लीजिएगा। वीडियो आप जहाँ चाहे आप पॉज कर सकते हैं या तो आप फिर से एक बार वीडियो देख सकते हैं।
तो ये हो गए अपने स्वर, व्यंजन और जो वर्णमाला है, इनका हम English में किस तरह से लिखते हैं। ज़्यादातर से ये अपने किसी भी नाम, मतलब किसी का अगर नाम है या तो नाउन हम जिसे English में कहते हैं, अगर इसका आपको वो स्पेलिंग बनाता है, इसके वक्त आपको ये बहुत ही इस्तेमाल होंगे। ओके, तो चलिए हम कुछ थोड़ा सा हम और ये वीडियो तो अभी पहला इंट्रोडक्शन के बाद पहला वीडियो ये जिसमें हम सिर्फ व्यंजन और स्वर हम देखेंगे। आगे वाले वीडियोस में हम वर्ड्स, बाद में जो टेंसेस है जिसे हम काल भी कहते हैं, और उसके बाद हम कहेंगे कि वोकेबलरी हम इंक्रीज करेंगे और धीरे धीरे बोलना, लिखना, पढ़ना जो भी है वो हम सब का सब सीखेंगे। ओके, तो जाते वक्त ग्रीटिंग्स, आपको अगर कोई मिल गया रास्ते पे चलते या तो कहीं पे भी कोई आपका दोस्त मिल गया तो आप किस तरह से बोलते हो? बहुत दिनों के बाद अगर आपको मिला तो आप कैसे कर सकते हैं कि, तो अगर या तो कोई बड़े आदमी मिल गया आपको या आपसे उम्र में बड़े, तो आप उनको कहें, कहेंगे नमस्ते, तो English में किस तरह से कहेंगे हेलो। और अगर आप कहते हैं कि सुप्रभात, तो English में आप कह सकते हैं कि गुड मॉर्निंग। अगर आपको कुछ पूछना है कि आप किस तरह कैसे हो, किस तरह से हो, आप अच्छे हैं ना, तो आपको अगर पूछना है कि आप कैसे हो, कैसे हैं आप, तो वहाँ से आप English में भी ये कह सकते हैं कि how are you, तो सामने वाला आपको जवाब दे सकता है। या तो आपको अगर किसी ने ये सवाल पूछा how are you, तो आपको क्या जवाब देना है? Hindi में आप कह सकते हैं कि मैं ठीक हूँ, English में आप कहेंगे कि I am fine. तो आप उसके ऊपर कोई अगर आपको सवाल पूछता है, उन्होंने अगर जवाब दिया तो आपको क्या कैसे, कैसे कह सकते हैं कि धन्यवाद, मतलब thank you. आप कैसे हैं, अगर यही सवाल पूछने के बाद आप अलग तरीके से भी कुछ आंसर दे सकते हैं, मतलब कि मैं अच्छा हूँ या तो मैं अच्छी हूँ, मतलब I am good. ये थोड़ा सा फॉर्मेलिटी था इंट्रोडक्शन की तरह कि आपको कोई मिल गया, ग्रीटिंग हम इसे कहते हैं कि ग्रीटिंग मतलब क्या है कि न, हम जैसे कि किसी को मिल गए रास्ते से तो कुछ ना कुछ तो बोलना है। ओके, ऐसे सिर्फ देख के हम नहीं चले जाते, अगर पहचान वाले हैं तो हम कुछ बोलते हैं गुड मॉर्निंग या तो हेलो how are you, ये बोलते हैं। तो ये सबसे अच्छा है कम्युनिकेशन का शुरुआत करने का एक तरीका है जो हमारे Hindi में भी है और सेम वैसे ही English में भी है। तो ये आ, ये आज तक का ये वीडियो था। अभी अगले वाले वीडियो में हम देखेंगे कि वोकेबुलरी हम देखेंगे, उसके बाद हम टेंस देखेंगे और कुछ और से देखेंगे। तो ये वीडियो वन है, आगे में हमें बहुत सारी जर्नी करनी है, तो हमारे चैनल के साथ बने रहिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके दोस्तों को भी हमारा चैनल शेयर कीजिए। ओके, तो तब तक के लिए धन्यवाद, thank you.